हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस वीडियो क्लास में। फ्रेंड्स, इस वीडियो क्लास में हम डिस्कस करेंगे adverb का पार्ट टू। और adverb एक ऐसा टॉपिक है जो कि सभी बैंकिंग और सभी एसएससी एग्जाम्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, यदि इसके कॉन्सेप्ट्स को आप अच्छे तरीके से समझते हैं तो एसएससी के टीयर वन और टीयर टू में आप स्पॉटिंग एरर का पार्ट, सेंटेंस इंप्रूवमेंट का पार्ट और फिलर का पार्ट बहुत ही इफेक्टिवली और एक्यूरेसी के साथ कर पाएंगे। तो इस पूरे वीडियो क्लास को आप पूरा ध्यान से देखें। और यहाँ पर एक नोटिफिकेशन मैं आपको देना चाहूँगा, इस वीडियो क्लास में जितने भी करेक्ट सेंटेंसेस हैं उनको मैंने ग्रीन कलर में लिखा है और जितने भी इनकरेक्ट सेंटेंसेस हैं उनको मैंने रेड कलर में लिखा है। तो इसका पीडीएफ भी मैं आपको अवेलेबल कराऊंगा इस वीडियो कोर्स में, तो उसको भी आप देख सकते हैं। तो चलिए देखते हैं इस वीडियो क्लास को। यहाँ से हम डिस्कस करेंगे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट। ये इन्वर्जन का कॉन्सेप्ट है, adverb में इसका यूज़ होता है और इस पर आधारित काफ़ी क्वेश्चंस सभी एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। तो यहाँ पर पहले हम समझेंगे कि इन्वर्जन एक्चुअली होता क्या है। इन्वर्जन का अर्थ होता है उल्टा करना, किसी चीज़ को पलट देना। तो नॉर्मली इंग्लिश सेंटेंसेस में क्या होता है कि सबसे पहले सब्जेक्ट आता है, ठीक है, उसके बाद वर्ब आती है और उसके बाद ऑब्जेक्ट आता है। जैसे यदि मैं बोलूँ I teach English, सबसे पहले मैं बोलूँगा आई, फिर मैं बोलूँगा टीच, फिर मैं बोलूँगा इंग्लिश। तो सब्जेक्ट इसमें पहले है और वर्ब इसमें बाद में है, ठीक है। इन्वर्जन में हम क्या करते हैं, वर्ब को पहले रखते हैं और सब्जेक्ट को बाद में रखते हैं। तो ये बेसिक कॉन्सेप्ट है। और इन्वर्जन कब होता है, इन्वर्जन हम कब करते हैं किसी भी सेंटेंस में? देखिए, कोई भी सेंटेंस जब निगेटिव वर्ड या सेमी निगेटिव वर्ड से स्टार्ट होता है तो उसमें हम इन्वर्जन को अप्लाई करते हैं। जैसे निगेटिव वर्ड हुआ आपका नेवर, ठीक है, जिसका मतलब होता है कभी, हार्डली, स्कैर्सली, बेयरली, इनको हम बोलते हैं सेमी निगेटिव वर्ड, इसको भी हम सेमी निगेटिव वर्ड बोलते हैं। नो सेमी, नो आपका निगेटिव वर्ड होता है। जैसे यदि आपसे कोई पूछे कि या आप किसी से, या आप किसी से कुछ कहें और आप बोलते हैं कि I will never do it, ठीक है, तो नेवर का यदि परसेंटेज देखा जाए तो कितना परसेंट है? यदि आप किसी काम को करते हैं और आप बोलते हैं कि I will never do it, तो उसका उसका परसेंटेज कितना हुआ? उसका परसेंटेज हुआ जीरो परसेंट। मतलब आप जीरो परसेंट उस काम को करेंगे। और हार्डली, स्कैर्सली, बेयरली में आप उसको दो परसेंट करेंगे। यानी हार्डली, स्कैर्सली और बेयरली का मतलब होता है ना के बराबर, जबकि नेवर तो पूरी तरीके से निगेटिव ही है। तो इस तरीके से इनका हम यूज करते हैं। अब जैसे यहां पर एक सेंटेंस देखिए, hardly had he gone out when his father arrived. वो मुश्किल से बाहर निकला ही था कि उसके फादर आ गए। तो ये सेंटेंस देखिए ग्रीन कलर में लिखा हुआ है, इसका मतलब ये सेंटेंस सही है। तो हार्डली के बाद, हार्डली और स्कैर्सली के बाद यहाँ पर ये सेकंड Clause है, एक ये फर्स्ट पार्ट है और ये सेकंड पार्ट है। तो हार्डली और स्कैर्सली के बाद हम व्हेन या बिफोर का प्रयोग करते हैं, ठीक है।
और यहाँ पर चूंकि हार्डली आया है इस सेंटेंस में तो इसलिए हमने क्या किया, हार्डली हैड ही लिखा हमने, हार्डली ही हैड नहीं लिखा, हार्डली हैड ही लिखा। तो यहाँ पर दो तरह की गलतियाँ आपसे पूछी जा सकती हैं। एक तो व्हेन की जगह आपका देन कर देंगे, ठीक है, तो वो एक गलती हो सकती है। एक हार्डली के बाद हैड ही के स्थान पर ही हैड कर देंगे, वो गलती हो सकती है। तो ये दो तरह की मेजर एरर्स सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में इंक्लूडिंग एसएससी में पूछी जाती हैं। तो ये सेंटेंस आपका सही है। अब ये सेंटेंस रेड कलर में लिखे हैं और ये तीनों के तीनों सेंटेंस गलत हैं। अब हम यहाँ पर देखेंगे कि ये सेंटेंस गलत क्यों है। यहाँ पर देखिए हार्डली ही हैड कर दिया, हार्डली के साथ हैड ही करना था लेकिन ही हैड कर दिया, तो ये सेंटेंस गलत हो गया। हार्डली हैड ही गॉन, मतलब ये वाला पार्ट इसका सही है, hardly had he gone out, इसमें देन लगा दिया यहाँ पर, ठीक है, तो ये सेंटेंस आपका गलत हो गया। तो ये बेसिक जो चीज़ें हैं ये आपको सारी देखनी है, क्योंकि यदि कॉन्सेप्ट आपका पूरी तरीके से क्लियर है तो उस कॉन्सेप्ट पर आधारित चाहे किसी भी तरीके का क्वेश्चन आपसे पूछा जाए, चाहे घुमा के क्वेश्चन पूछा जाए या स्टेट पूछा जाए, स्पॉटिंग एरर पूछा जाए, सेंटेंस इंप्रूवमेंट पूछा जाए, फिलर पूछा जाए, उसको आप आसानी से कर पाएंगे। तो कॉम्प्रिहेंसिवली कॉन्सेप्ट को आपको क्लियर करना है, ठीक है। यहाँ पर देखिए hardly had he gone out, हाँ इसमें देन आ गया, इसमें वेन था तो इसमें यहाँ पर स्ट्रक्चर गलत था, यहाँ पर इसमें स्ट्रक्चर सही है तो इसमें यहाँ पर गलती हो गई है, ठीक है, ये गलत हो गया। Hardly had he gone out, इसमें देखिए टी एच ई एन लगा दिया, इसमें टी एच ए एन लगा दिया, और हार्डली के बाद हम टी एच ई एन और टी एच ए एन दोनों ही ये गलत माने जाते हैं। टी एच ए एन जो है वो नो सूनर के बाद हम उसको प्रयोग करते हैं, और हार्डली और स्कैर्सली के बाद हम व्हेन या बिफोर का प्रयोग करते हैं। तो इस तरीके से आपको इस कॉन्सेप्ट को समझना है। हार्डली का अर्थ होता है मुश्किल से और नो सूनर का अर्थ होता है जैसे ही। तो कोई भी यदि नेगेटिव वर्ड या सेमी नेगेटिव वर्ड सेंटेंस के शुरू में आता है तो उसमें हम इन्वर्जन नामक कॉन्सेप्ट को अप्लाई करते हैं, ठीक है। मुझे उम्मीद है कि ये कॉन्सेप्ट आपको समझ में आया होगा। अब हम आगे बढ़ते हैं और इस कॉन्सेप्ट को समझने की कोशिश करेंगे। Hardly, scarcely and no sooner are normally used with the past perfect tense. अब यहाँ पर आपको एक चीज़ और समझनी है कि हार्डली, स्कैर्सली और नो सूनर, इनको हम वैसे तो इसको हम नॉर्मली 80% केसेस, केसेस में पास्ट परफेक्ट टेंस में यूज़ करते हैं, लेकिन पास्ट सिंपल टेंस में भी इसको आप यूज़ कर सकते हैं, हार्डली, स्कैर्सली और नो सूनर को। जैसे यहाँ पर कुछ सेंटेंसेस हम देखेंगे। I had hardly scarcely closed my eyes when the phone rang. ठीक है, ये आपका पास्ट सिंपल टेंस है और ये है आपका पास्ट परफेक्ट टेंस।
ठीक है, तो इसमें हमने इन्वर्जन को अप्लाई नहीं किया। क्यों नहीं किया? क्योंकि इसमें जो निगेटिव निगेटिव जो वर्ड है वो सेंटेंस के शुरू में नहीं आए। सेंटेंस के शुरू में तो सब्जेक्ट आया है, आई आया है और हैड आया है। हार्डली और स्कैसली जो है वो बीच में आए हैं, तो इसलिए इसमें हमने इन्वर्जन को अप्लाई नहीं किया और ये सेंटेंस आपका सही है। I had no sooner close the door than somebody knocked. जैसे ही मैंने डोर को क्लोज किया किसी ने नॉक किया। तो ये दोनों ही सेंटेंस ग्रीन कलर में लिखे हुए हैं और दोनों ही सेंटेंस यहाँ पर ये सही हैं। अब इसमें एग्जामिनर क्या देगा, एग्जामिनर गलती कैसे देगा? देन की जगह टी एच ए एन की जगह टी एच ई एन कर देगा, नॉक्ड की जगह नॉक कर देगा या नॉकिंग कर देगा, क्लोज्ड की जगह क्लोज कर देगा। तो इस तरीके से कहाँ कहाँ पर एक सेंटेंस में किस किस पार्ट में गलती हो सकती है ये आपको एनालाइज करना है इंग्लिश लैंग्वेज में। कोई भी सेंटेंस आप पढ़ें, कोई भी टॉपिक पढ़ें तो उसको एनालाइज करते हुए पढ़ें ता, ताकि आपकी जो प्रिपरेशन हो वो कॉम्प्रिहेंसिव तरीके से हो। ठीक है, अब देखिए but they are also used in past simple tense. यहाँ पर पास्ट परफेक्ट टेंस में हमने इसको यूज किया है, लेकिन पास्ट सिंपल टेंस में भी हम हैड को और नो सूनर को यूज कर सकते हैं। जैसे ये सेंटेंसेस देखिए, ये सेंटेंसेस हम पढ़ते हैं, she was hardly scarcely inside the house before the kids started screaming. जैसे ही वो वो मुश्किल से घर के अंदर पहुंची ही थी कि किड्स ने स्क्रीमिंग करना शुरू कर दिया, मतलब चिल्लाना शुरू कर दिया। We no sooner sat down in the train than I fell sick. मैं जैसे ही ट्रेन में बैठा मैंने बीमार महसूस करना शुरू कर दिया। तो ये दोनों सेंटेंस ग्रीन कलर में लिखे हुए हैं और दोनों ही ये राइट सेंटेंसेस हैं। अब आपको एनालाइज करना है कि इसमें कहाँ कहाँ पर एग्जामिनर आपसे गलती पूछ सकता है। इस तरीके से इसको आपको पढ़ना है। आगे के कुछ एक सेंटेंस हम देखते हैं और ये सेंटेंस है BSRB Patna clerk grade exam 2014 में ये पूछा गया है और CGL 2015 में भी ये सेंटेंस पूछा गया है। एक बेसिक सेंटेंस है, देखिए आपके एग्जाम में पर्टिकुलरली एसएससी में जो क्वेश्चन आएगा वो इस तरीके से आएगा। ठीक है, एक सेंटेंस चार पार्ट में डिवाइड रहेगा और ए बी सी डी इसमें रहेगा। No sooner the plane landed at the airport than a group of armed commando surrounded it. अब देखिए यहाँ पर इसको यदि आप एनालाइज करें तो नो सूनर एक नेगेटिव वर्ड है और यहाँ पर आपको इन्वर्जन को अप्लाई करना पड़ेगा। लेकिन क्या आपने यहाँ पर इन्वर्जन को अप्लाई किया? क्या यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब लगाई? नहीं लगाई, इसलिए ये सेंटेंस जो है आपका गलत है। ठीक है, चूंकि ये सेंटेंस पास्ट में है और पास्ट की जो हेल्पिंग वर्ब होती है क्या होती है? डिड होती है, तो इसलिए इसमें आपने डिड को नहीं लगाया, इसलिए ये सेंटेंस आपका गलत हो गया। सही सेंटेंस ये होगा, सही जो स्ट्रक्चर होगा, no sooner did the plane land, या तो आप ऐसे बोल सकते हैं, ये एक आपका सही है, या आप ऐसे बोल सकते हैं no sooner had the plane landed. चूंकि यहाँ पर हैड है तो हमने लैंडेड बोल दिया, वर्ब की थर्ड फॉर्म बोल दी, और यहाँ पर डिड है तो हमने यहाँ पर फर्स्ट फॉर्म का यूज किया। बिल्कुल बेसिक कॉन्सेप्ट्स हैं और बिल्कुल सरल है इनको समझना, इसमें कुछ भी कठिन नहीं है।
और इंग्लिश लैंग्वेज से जो साइकोलॉजिकल फियर होता है उसको आपको हटाने की ज़रूरत है कि इंग्लिश बहुत कठिन लैंग्वेज है। कॉन्सेप्ट्स की गहराई में जाके कॉन्सेप्ट्स को समझना है, कुछ भी कठिन नहीं है और सारी चीज़ों को आप आसानी से समझ सकते हैं। टाइप्स ऑफ इन्वर्जन, इन्वर्जन कितने प्रकार के होते हैं ये हम देखते हैं यहाँ पर। एक इन्वर्जन होता है पार्शियल और एक इन्वर्जन होता है कंप्लीट। दो तरीके के इन्वर्जन होते हैं। इसको समझना बहुत ही आसान है, कुछ भी नहीं है इसमें। देखिए एच बी यानी helping verb before the subject, main verb after the subject. Partial inversion में हेल्पिंग वर्ब होती है सब्जेक्ट से पहले लगाते हैं, मेन वर्ब को आफ्टर द सब्जेक्ट लगाते हैं। जैसे आप यहां पर देखिए, hardly does he come to me, वह मुश्किल से कभी कभार ही मेरे पास आता है। तो ये सब्जेक्ट है, इससे पहले हमने यहाँ हेल्पिंग वर्ब लगा दी और मेन वर्ब को सब्जेक्ट के बाद लगा दिया, ठीक है। तो सब्जेक्ट से पहले हेल्पिंग वर्ब और सब्जेक्ट के बाद मेन वर्ब, इसको हम बोलते हैं पार्शियल इन्वर्जन। और कुछ इस तरह के सेंटेंसेस होते हैं जिसमें main verb helping verb, main verb को या helping verb plus main verb को हम सब्जेक्ट से पहले लगाते हैं, सब्जेक्ट से बाद में कुछ भी नहीं लगाते। जैसे हेयर कम्स जॉन, देखो जॉन आ रहा है, ठीक है। Just outside the gate was standing a man. यहां पर देखिए, यहां पर जो सब्जेक्ट है अ मैन, इससे पहले मेन वर्ब भी लगी है और इससे पहले हेल्पिंग वर्ब भी लगी है। लेकिन इस तरह के जो सेंटेंसेस हैं, पर्टिकुलरली ये कंप्लीट इन्वर्जन वाले जो सेंटेंसेस हैं, ये होते हैं यूज लिटरेचर में। नॉर्मली ये एग्जाम में नहीं पूछे जाते, लेकिन आपको इन सब चीज़ों का एक नॉलेज, एक रफ आइडिया होना चाहिए। लेकिन ये जो सेंटेंस है, ये जो दिया है यहाँ पर, ये निश्चित रूप से एग्जाम में पूछा जा सकता है। Hardly does he come to me, इसमें गलती कहाँ कहाँ पर हो सकती है? इसमें डज की जगह डू कर देंगे, ठीक है, यहाँ पर कम में एस लगा देंगे, तो ये सारी इसमें गलतियाँ ऐसे पूछी जाती हैं इसमें। यहाँ पर मैंने नोट लिखा है, these kind of sentences are generally used in English literature, ये बिल्कुल सही है। और चलिए हम आगे देखते हैं इस वीडियो क्लास को। यूजेस ऑफ इन्वर्जन, किस तरीके से यूज करते हैं हम इन्वर्जन को। Inversion is used in sentences starting with, मतलब इन्वर्जन को हम ऐसे सेंटेंसेस में यूज करेंगे जिसमें निगेटिव या सेमी निगेटिव वर्ड का यूज होगा। सेल्डम, सेल्डम का मतलब होता है कभी कभार, हार्डली का मतलब होता है मुश्किल से, हार्डली, स्कैर्सली और बेयरली, इन तीनों का मतलब होता है मुश्किल से, नेवर मतलब कभी नहीं, नो सूनर मतलब जैसे ही, ठीक है। अब देखिए यहां पर आप सेंटेंसेस देखिए, seldom I have seen such a beautiful sight, मैंने कभी ही, मैंने शायद ही कभी इस तरह का खूबसूरत दृश्य देखा है, ये इसका मतलब है। तो इस सेंटेंस में गलती क्या है? इस सेंटेंस में सेल्डम एक निगेटिव वर्ड है, उसके बावजूद भी यहाँ पर इन्वर्जन को अप्लाई नहीं किया गया है, इसलिए सेंटेंस गलत हो गया। सेंटेंस सही क्या होगा? Seldom have I seen such a beautiful sight, ये सेंटेंस सही है और ये सेंटेंस गलत है। और मैंने यहाँ पर ये भी बताया कि ये सेंटेंस गलत क्यों है और ये सेंटेंस सही क्यों है।
Seldom have I seen such a beautiful sight. अब इसमें गलती कहाँ कहाँ पर हो सकती है, ठीक है। यहाँ पर देखिए हैव के बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म है तो सेकंड फॉर्म लगा देंगे, ठीक है। आप ब्यूटीफुल साइट में से ए को हटा देंगे। इस तरीके से गलतियाँ आपसे पूछी जा सकती हैं। अब ये देखिए, hardly does he go to college, वह मुश्किल से कभी कभार ही कॉलेज जाता है, वो शायद ही कभी कॉलेज जाता है। तो चूंकि हार्डली इसमें निगेटिव वर्ड है इसलिए यहाँ पर हमने इन्वर्जन का प्रयोग किया है। ही डज की जगह हमने डज ही बोला है, जो कि सही है। ये सेंटेंस गलत क्यों है? क्योंकि इसमें इन्वर्जन का प्रयोग नहीं किया है, निगेटिव वर्ड लगा है लेकिन उसके बावजूद भी यहाँ पर इन्वर्जन को हमने अप्लाई नहीं किया, इसलिए सेंटेंस हो गया आपका गलत। He hardly goes to college, ये सेंटेंस सही क्यों है? ये सेंटेंस सही इसलिए है क्योंकि इसमें इन्वर्जन अप्लाई ही नहीं होगा, क्योंकि हार्डली बीच में आया है, शुरू में हार्डली नहीं आया है, इसलिए इसमें इन्वर्जन अप्लाई नहीं होगा। इन्वर्जन अप्लाई तभी होगा जब निगेटिव या सेमी निगेटिव वर्ड सेंटेंस के शुरुआत में आएंगे। तो ये सेंटेंस आपका सही है। आगे बढ़ते हैं, ही इज नेवर रॉन्ग, ये सेंटेंस सही है। ही नेवर कम्स हेयर, ये सेंटेंस सही है। नेवर जो है adverb ऑफ फ्रीक्वेंसी है, इसको हम या तो सब्जेक्ट के बाद लगाते हैं या फिर सब्जेक्ट प्लस हेल्पिंग वर्ब के बाद लगाते हैं। तो इसकी जो पोजीशन है ये यहाँ पर सही है। और कुछ सेंटेंसेस हम आगे देखते हैं। नेवर शी कम्स हेयर, ये गलत क्यों है? क्योंकि इसमें नेवर निगेटिव वर्ड है और हमने इन्वर्जन को यहाँ पर अप्लाई नहीं किया, इसलिए सेंटेंस गलत हो गया। Never does she comes here, ये भी गलत हो गया। यहाँ पर हमने इन्वर्जन को अप्लाई तो कर दिया लेकिन डज के बाद कम में एस लगा दिया, इसलिए ये सेंटेंस गलत हो गया। तो ये सेंटेंस आपका गलत हो गया, ये सेंटेंस आपका गलत हो गया। ये सारे सेंटेंसेस मैं आपको इसका पीडीएफ प्रोवाइड कराऊंगा तो उसमें भी आप आराम से उसको रोक के आराम से पढ़ सकते हैं। और इस वीडियो को यदि कोई प्रॉब्लम आ रही है समझने में आपको, तो इस वीडियो को पॉज करके आप आराम से उनको चीज़ों को अपने दिमाग में बिठा सकते हैं। Never does she come here, ये सही है क्योंकि नेवर लगा है, इन्वर्जन अप्लाई कर दिया और कम में भी एस नहीं लगा है, तो ये सेंटेंस जो है ये सही है। चलिए आगे बढ़ते हैं, कुछ और हम सेंटेंसेस देखते हैं, some more examples. No sooner did did she see the dead body of her husband than she burst into tear. जैसे ही उसने अपने हस्बैंड को, अपने हस्बैंड की डेड बॉडी को देखा, वो वो रो पड़ी, उसके आंसू, आंखों में से आंसू निकल पड़े। तो ये सेंटेंस सही है, ठीक है। या ये प्रेजेंट सिंपल टेंस में हमने बनाया है तो डिड के बाद फर्स्ट फॉर्म लगाइए। ये सेंटेंस भी सही है, इसमें हैड के साथ थर्ड फॉर्म लगाइए। ये दोनों सेंटेंस सही हैं और मुझे उम्मीद है ये समझ में आ रहे होंगे, इसमें कुछ भी कठिन नहीं है, बहुत ही सरल इसका कॉन्सेप्ट है। No sooner did she Did देखिए इसमें डिड के बाद थर्ड फॉर्म लगा दिए, इसलिए सेंटेंस गलत हो गया। No sooner had she, she के बाद सेकंड फॉर्म लगा दी तो ये सेंटेंस गलत हो गया। मतलब यहाँ पर मैं आपको ये बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि एग्जामिनर किस तरीके से आपको घुमा सकता है, किस तरीके से सेंटेंसेस के अलग अलग पार्ट में आपको वो गलती दे सकता है। यदि कॉम्प्रिहेंसिवली इन डेप्थ तरीके से आपने किसी कॉन्सेप्ट को नहीं समझा है, सपोज एक कॉन्सेप्ट में तीन पार्ट हैं और आपने दो ही पार्ट समझे, एक पार्ट आपने छोड़ दिया, तो जो पार्ट आपने छोड़ा है हो सकता है उसी में एग्जामिनर आपको गलती दे दे। तो इसलिए कॉन्सेप्ट को अच्छे तरीके से समझना है। जैसे यहाँ पर नो सुनर के बाद हैड she लगा दिया, हमने इन्वर्जन को अप्लाई कर दिया, लेकिन यहाँ पर वर्ब की जो फॉर्म्स लगी हुई हैं वो सही तरीके से नहीं लगी हैं, इसलिए सेंटेंसेस आपके गलत हो गए। अब ये वाला देखिए, no sooner did she see, did के बाद फर्स्ट फॉर्म लगाएंगे, ठीक है, और यहाँ पर then लगा हुआ है तो ये सेंटेंस सही है। इसमें no sooner had she seen the dead body, इसमें हमने नो सूनर के बाद T H A N then आएगा नीचे वाले सेंटेंस, इसलिए वो गलत हो गया नीचे वाला सेंटेंस, ठीक है। ये जो यहाँ पर है, ये ये यहाँ पर टी एच ई एन नहीं आता इसमें, इसमें टी एच ए एन आता है, इसलिए ये सेंटेंस आपका सही है। आगे बढ़ते हैं, देखिए इन इन वर्ड्स के साथ भी इसमें एक चीज़ ध्यान रखिए कि ओनली जब हम लगाते हैं तो ओनली से रिलेटेड जो फ्रेज हैं, only last month, only then, at no time, under no circumstances, देखिए ओनली ओनली में बीच में एन लगा हुआ है तो इसको आप एक नेगेटिव वर्ड मान सकते हैं। हालांकि ये नेगेटिव वर्ड नहीं है, लेकिन याद करने के लिए चूंकि ओनली में एन लगा हुआ है इसलिए इसको आप नेगेटिव मान सकते हैं। और ये जो फ्रेज होती हैं जिसमें नो आता है बीच में, at no time, under no circumstances, in no way, on no condition, ठीक है, इनके बाद भी यदि कोई सेंटेंस शुरू होता है तो वहाँ पर आपको इन्वर्जन को अप्लाई करना पड़ेगा, क्योंकि ये ये निगेटिव फ्रेजेस हैं। At no phrase, under no circumstances, किसी भी परिस्थिति में नहीं, ठीक है, इन नो वे, किसी भी तरीके से नहीं, ऑन नो कंडीशन, किसी भी परिस्थिति में नहीं, ओनली then, एक होता है then only, एक होता है ओनली then, तो ओनली then में एन पहले आ रहा है तो इसलिए इसके बाद हम सब्जेक्ट को इन्वर्ट करेंगे, ओनली लास्ट मंथ। तो इसके हम कुछ सेंटेंस देखते हैं और इसके एक दो मैं एक्सेप्शन भी बताऊंगा कि कहां पर ये चीज़ अप्लाई नहीं होगी। देखिए ये सेंटेंस है, only by working hard did he get success. यहाँ पर मैंने जितने भी सेंटेंसेस लिए हैं सारे सेंटेंसेस एसएससी में के और बैंकिंग के रियल एग्जाम के सेंटेंसेस हैं। तो कोई भी स्टूडेंट जो इस वीडियो क्लास को देख रहा है ये नहीं समझे कि एसएससी के नीचे का ये लेवल है, ये एसएससी का, एसएससी से एक स्टेप ऊपर का ही लेवल है। और सारे क्वेश्चन इसमें जितने भी आप देख रहे हैं सारे रियल एग्जाम से मैंने उठाए हुए हैं। तो ये सेंटेंस देखिए, only by working hard did he get success, मतलब केवल कड़ी मेहनत करके ही उसने सक्सेस को प्राप्त किया। Only by working hard did he get success, ये सेंटेंस सही है। Only by taking a risk he saved her life, ये सेंटेंस गलत क्यों है? देखिए इस सेंटेंस को ध्यान से देखिए, only by taking a risk he saved her life. ये सेंटेंस आपको सही लग रहा है, लेकिन यहाँ पर इन्वर्जन का यूज होना चाहिए, इन्वर्जन का यूज इसमें नहीं हुआ है। Only by taking a risk did he save her life. ध्यान दीजिए ये, ये अफर्मेटिव सेंटेंस है, इसलिए इसमें हमने ही के बाद सेव्ड का प्रयोग किया है, लेकिन यहाँ पर चूंकि डिड का प्रयोग हुआ है इसलिए यहाँ पर सेव्ड नहीं होगा, यहाँ पर होगा सेव। ये सेंटेंस आपका सही है, ठीक है। अब इसमें एक सेंटेंस मैं आपको बताता हूं, जैसे यदि आप बोलते हैं only I teach English, only I teach English, तो इसमें इन्वर्जन नहीं होगा क्योंकि यहाँ पर ओनली एक adverb की तरह काम कर रहा है, ठीक है। केवल ओनली अकेला आप लगाएंगे तो उस, उसमें इन्वर्जन यूज नहीं होगा। ओनली से रिलेटेड जो Phrases हैं, जैसे only last month, only then, at no time, इनमें इन्वर्जन का यूज होगा। अब ये देखिए ओनली यस्टरडे ही डाइड, इसमें इन्वर्जन का प्रयोग नहीं हुआ। Only yesterday did he die, ठीक है। यहाँ पर ये पास्ट सिंपल टेंस है इसलिए डाइड हमने लगाया है, लेकिन इसमें चूंकि डिड का प्रयोग हुआ है इसलिए इसमें डाई हम फर्स्ट फॉर्म लगाएंगे। और ये सेंटेंस सही है, ये सेंटेंस गलत है। चलिए आगे बढ़ते हैं और कुछ और सेंटेंस देखते हैं। Under no circumstances I will do it, मतलब मैं किसी भी परिस्थिति में इसको नहीं करूंगा। Under no circumstances will I do it होगा। ऊपर वाला सेंटेंस गलत है और नीचे वाला सेंटेंस सही है। कुछ और सेंटेंस देखते हैं। At no time the CM was aware of what was happening, ये रियल क्वेश्चन है, 2015 में CGL में पूछा गया है मेंस एग्जाम में। At no time, at no time the CM was aware, चूंकि इसमें एक नेगेटिव फ्रेज लगा है यहाँ पर, इसलिए इसमें सीएम वॉज की जगह वॉज सीएम आएगा, यानी ये इन्वर्ट हो जाएगा, वॉज पहले आ जाएगा और सीएम इधर चला जाएगा, इन्वर्ट हो जाएगा। ये सब्जेक्ट और वर्ब को जब हम पलटते हैं तो उसी को हम इन्वर्जन बोलते हैं। तो नीचे वाला सेंटेंस सही है। इसी तरीके से ऊपर वाला सेंटेंस ये गलत है और नीचे वाला सेंटेंस सही है। Never will I accept such an offer. Inversion use with time expressions, ये भी लिटरेचर में यूज होता है। जैसे कभी-कभी हम इस तरह के Phrases को सेंटेंस के शुरू में लगा देते हैं, under the tree, on a hill, in the valley, ठीक है। Under a tree was lying a tired old man, पेड़ के नीचे एक टायर्ड ओल्ड मैन बैठा, बैठा हुआ था, तो अंडर ए ट्री आया है इसलिए यहाँ पर हमने सब्जेक्ट को इन्वर्ट कर दिया, was lying a tired old man, ठीक है। सब्जेक्ट से पहले इसमें ये कंप्लीट इन्वर्जन का एग्जाम्पल है, सब्जेक्ट से पहले इसमें, अ, मेन वर्ब भी है और हेल्पिंग वर्ब भी है। और ये इस तरह ये सेंटेंस काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बहुत ही इंपॉर्टेंट सेंटेंसेस, अ, सेंटेंसेस मैंने यहाँ पर लिए हैं। अब देखिए इसमें भी आप यूज़ कर सकते हैं come, go, walk, lie, stand, इसमें भी आप यूज़ कर सकते हैं। Outside the gate went John, ठीक है, outside the gate went John, went मैंने पहले लगाया है, जॉन बाद में लगाया है।
ठीक है, आउटसाइड द गेट ये एक फ्रेज है और इसके बाद आ, मैंने ऐसे नहीं बोला है, इसको मैं ऐसे भी बोल सकता हूँ कि John went outside the gate, लेकिन चूंकि आउटसाइड द गेट पहले आ गया इसलिए मैंने बोला है outside the gate went John. John को मैंने बाद में इसमें लगाया है और जॉन से पहले यहाँ पर हमने वर्ब को लगाया है। तो इस तरह के सेंटेंसेस में, लेकिन एक चीज़ ध्यान रखिए, यहाँ पर मैंने नोट लगा के दिया है डू डज डिड, इस तरह के सेंटेंसेस में यूज नहीं होते। Do does did, outside the gate did John go, ऐसे मैं नहीं बोलूँगा, outside the gate went John, ये सेंटेंस यूज होते हैं लिटरेचर में। ये इन्वर्जन के बहुत एडवांस लेवल के एग्जाम्पल्स हैं। आगे हम देखते हैं inversion used with here, there, away, out, up, इनके साथ भी इन्वर्जन का यूज होता है। देयर गोज मैरी, इसमें एक चीज़ ध्यान रखिए, मैंने यहाँ पर आपको एक्सप्लेन भी किया है, noun after verb, noun after verb, pronoun before verb, noun को हम वर्ब के बाद लगाएंगे। देयर गोज मैरी, ठीक है, अवे वेंट सीता, गोज के साथ, गोज के बाद मैंने मैरी लगाया है, मतलब नाउन इसमें वर्ब के बाद आई है, और यहाँ पर जो प्रोनाउन आया है ये वर्ब से पहले आया है। ये एग्जाम में ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन लिटरेचर में ये सेंटेंसेस यूज होते हैं। मतलब नाउन को हम वर्ब के बाद लगाएंगे और प्रोनाउन को हम वर्ब से पहले लगाएंगे। तो इस इस तरह के केसेस में भी इन्वर्जन का यूज होता है। ये देखिए, ये जो क्वेश्चन है ये इंपॉर्टेंट है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसमें हम क्या करते हैं, जो अनफुलफिल्ड डिज़ायर होती हैं, ऐसी इच्छाएं जो पूरी नहीं हो सकती, उनको हम उनको हम इफ से बोलते हैं। If I were a bird I would fly freely in the sky, यदि मैं पक्षी होता तो हवा में या आकाश में फ्री होकर उड़ता। तो यहाँ पर ये सेंटेंस सही है, if I were a bird I would fly freely in the sky, ये सेंटेंस सही है क्योंकि ये ग्रीन कलर में दिया है, सेंटेंस सही है। लेकिन यहाँ से यदि मैं इफ को हटा दूंगा तो फिर आई और वर को इन्वर्ट करना होगा, ठीक है। Were I a bird I would fly, I would fly freely in the sky, यहाँ पर आप देख सकते हैं इन्वर्जन अप्लाइड। तो इफ वाले जो कंडीशनल सेंटेंसेस या अनफुलफिल्ड डिजायर के सेंटेंसेस हैं उसमें से यदि आप इफ को हटा देते हैं तो सब्जेक्ट और वर्ब का इन्वर्जन आपको करना होगा। ये बहुत ही बेहतरीन कॉन्सेप्ट है, बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। ये स्पॉटिंग एरर में, सेंटेंस इंप्रूवमेंट में और फिलर्स में आपसे पूछा जा सकता है। If I had listen to my father I would have succeeded, यदि मैंने अपनी फादर की बात सुनी होती तो मैं सफल हो गया होता। ये सेंटेंस सही है, इसमें कुछ भी गलत नहीं है। लेकिन यदि आप यहाँ से इफ को हटा देंगे तो ये हो जाएगा आई हैड की जगह हो जाएगा had I, had I listen to my father I would have succeeded. Inversion इसमें आपने अप्लाई कर दिया। If I had listen to my father I would have been rewarded, ये एक्चुअली पैसिव वॉइस बन गया, जिसमें बीन लगा होता है वो पैसिव वॉइस होता है। इसमें वुड हैव के बाद सीधा आपने सक्सीडेड लगा दिया है तो ये एक्टिव वॉइस है। वुड हैव का पैसिव वॉइस क्या होता है, वुड हैव बीन, तो वुड हैव बीन लगा दिया यहाँ पर, यहाँ पर आपने। तो वुड हैव बीन का मतलब है कि इसमें एक, एक ऐसा व्यक्ति इन्वॉल्व हो गया, एक एजेंट इन्वॉल्व हो गया जिसके द्वारा काम किया गया।
ठीक है, जैसे ऊपर वाला सेंटेंस आप पढ़ें, if I had listen to my father, यदि अपने अपने फादर की बात मैंने सुनी होती तो मैं सफल हो गया होता। ठीक है, और इसका अर्थ है यदि मैंने अपने फादर की बात सुनी होती तो मुझे रिवार्ड रिवॉर्डेड किया गया होता किसी व्यक्ति के द्वारा। ठीक है, यहाँ पर आप बोलेंगे मैं सफल हो गया होता, यहाँ पर आप ऐसे नहीं बोल सकते कि मैं सफल हो गया होता किसी व्यक्ति के द्वारा, ये ऐसा कहना गलत होगा क्योंकि ये एक्टिव वॉइस है, इसलिए इसमें आप एजेंट नहीं लगा सकते। I would have been rewarded मतलब मुझे किसी व्यक्ति के द्वारा रिवॉर्ड किया गया होता यदि मैंने अपने फादर की बात सुनी होती। तो ये है आपका वुड हैव बीन होता है पैसिव वॉइस और वुड हैव होता है एक्टिव वॉइस। यदि यहाँ से आपने इफ़ को हटा दिया तो ये हो जाएगा had I listen to my father I would have been rewarded. Inversion इसमें अप्लाई हो गया। इन्वर्जन इज यूज्ड, ये भी इंपॉर्टेंट है, ये एक कॉन्सेप्ट जो है सो सच टू सच, यदि इनसे कोई सेंटेंस स्टार्ट होता है तो उसमें भी आपको इन्वर्जन को अप्लाई करना होगा। To such an extent has he analyse the problem that no problem is left. To such an extent मतलब आ, इसका मतलब होता है इस सीमा तक, उसने इस सीमा तक प्रॉब्लम को एनालाइज किया है कि अब कोई प्रॉब्लम बाकी ही नहीं बची। To such an extent has he, देखिए यहाँ पर मैंने बोला है, यहाँ पर ही हैज़ ना बोलते हुए ही हैज़ बोला है। अब देखिए ये सेंटेंस गलत क्यों है? To such a degree he made a noise that people rebuked him. अब आप एनालाइज करिए ये सेंटेंस गलत क्यों है। ये गलत इसलिए है क्योंकि टू सच ए डिग्री के बाद हम हम इन्वर्जन को अप्लाई करेंगे और यहाँ पर इन्वर्जन हमने नहीं किया। इन्वर्जन देखिए ये किया है यहाँ पर, ठीक है। To such a degree did he make did he make a noise that people rebuked him. उसने इस इस तरीके से इस डिग्री तक, मतलब डिग्री का मतलब होता है क्वांटिटी को नापने के लिए, उसने इस हद तक शोर मचाया कि लोगों ने उसको डांटना शुरू कर दिया और लोगों ने उसको डांटा। रिव्यू का मतलब होता है डांटना, जिसको हम स्कोल्डेड भी बोलते हैं और रेप्रीमांड भी बोलते हैं उसको। तो यहाँ पर चूंकि डिड के बाद फर्स्ट फॉर्म लगी है, ये सेंटेंस सही है और इसमें हमने टू सच अ डिग्री शुरू में आया है तो इसमें हमने इन्वर्जन को अप्लाई किया है और डिड के बाद यदि यहाँ पर आप मेड लगा देंगे तो ये सेंटेंस गलत हो जाएगा। यहाँ पर यदि रिव्यू फर्स्ट फॉर्म लगा देंगे तो ये सेंटेंस गलत हो जाएगा। तो हमेशा सेंटेंस को इस तरीके से एनालाइज किया करो कि कहाँ कहाँ पर इसमें गलती पूछी जा सकती है, एग्जामिनर कहाँ कहाँ पर इसमें आपको कंफ्यूज कर सकता है। To such a degree did he made, ये गलत हो गया सेंटेंस, डिड ही के बाद मेड नहीं आएगा, फर्स्ट फॉर्म आएगा। तो मैंने इतने सारे सेंटेंसेस कुछ गलत कुछ सही दिए हैं और यहाँ पर मैं आपको कॉम्प्रिहेंसिवली एक्सप्लेन कर रहा हूँ कि ये सेंटेंस गलत क्यों है, ये सेंटेंस सही क्यों है, ये सेंटेंस सही क्यों है, ये सेंटेंस गलत क्यों है। तो इस तरीके से आपको एनालाइज करना है।
नॉट ओनली और बट ऑल्सो के बाद भी इन्वर्जन अप्लाई होगा, ठीक है, क्योंकि नॉट ओनली नेगेटिव वर्ड है तो इसके बाद भी इन्वर्जन अप्लाई होगा। He not only read but also write, इसको रीड भी पढ़ सकते हैं, ना वह केवल पढ़ता है बल्कि लिखता भी है। रीड के बाद नॉट, रीड, रीड के पहले नॉट ओनली है और नहीं, नॉट ओनली के बाद रीड है और बट ऑल्सो के बाद राइट है इसमें, तो ये सेंटेंस सही है क्योंकि ये को रिलेटिव कंजक्शंस होते हैं और इसमें जो part of speech not only के बाद आएगा वही part of speech but also के बाद आएगा। इस रूल को हमेशा ध्यान रखिए, इस पर काफ़ी सेंटेंसेस पूछे जाते हैं। अब यहाँ पर देखिए not only he he read but also he wrote, ये सेंटेंस गलत इसलिए हो गया क्योंकि नॉट ओनली एक नेगेटिव वर्ड है और यहाँ पर पहले हेल्पिंग वर्ब इसमें आनी चाहिए। ये सेंटेंस सही है, देखिए नीचे वाला ये गलत है। Not only did he read but she also wrote, इसको हम चूंकि यहाँ पर रोट लिखा है इसलिए इसको हम पढ़ेंगे, इसको हम पढ़ेंगे read. Not only did he read but she also wrote. यहाँ पर हम बोल रहे हैं कि ना केवल उसने पढ़ा बल्कि लिखा भी, तो पढ़ने और लिखने पर हम फोर्स कर रहे हैं, इसलिए यहाँ पर बट ऑल्सो ना बोलते हुए but she also wrote, wrote से पहले आपने आपको ऑल्सो लगाना पड़ेगा क्योंकि रोट को आप एम्फेसाइज कर रहे हैं यहाँ पर कि उसने ना केवल पढ़ा बल्कि लिखा भी, तो इसलिए ऑल्सो adverb को वर्ब से पहले आपको लगाना पड़ेगा ताकि आप इसको एम्फेसाइज कर सकें, ठीक है। इस तरीके से ये सेंटेंस है और मुझे उम्मीद है कि ये एक्सप्लेनेशन आपको समझ में आ रहा होगा। कुछ इन्वर्जन के एग्जाम्पल हम और देखते हैं। देखिए इसका मैं सिंपल सा आपको बता देता हूँ नरेशन में किस तरीके से यूज़ होता है। देखिए नरेशन जो होता है दो पार्ट होते हैं इसमें। ये जो इन्वर्टेड कॉमास वाला पार्ट होता है इसको हम बोलते हैं रिपोर्टेड स्पीच और इसको हम बोलते हैं रिपोर्टिंग स्पीच। मोहन ने कहा तो मोहन रिपोर्ट कर रहा है तो इसलिए इसको हम बोलते हैं reporting, somebody is reporting here, so that is why we call it reporting speech. और इसको रिपोर्ट क्या किया जा रहा है तो इसको हम बोलते हैं रिपोर्टेड स्पीच, ठीक है। मोहन ने कहा मतलब मोहन ने रिपोर्ट किया और उसने क्या रिपोर्ट किया कि डू इट एट वंस। तो चूंकि मोहन रिपोर्ट कर रहा है इसमें, इसलिए ये है आपका रिपोर्टिंग पार्ट और इसको हम बोलेंगे रिपोर्टिंग वर्ब, और ये है आपका रिपोर्टेड पार्ट क्योंकि इस चीज़ को रिपोर्ट किया गया है मोहन के द्वारा, ठीक है। तो इसमें आपको ये समझना है कि नॉर्मली हम क्या करते हैं, रिपोर्टिंग पार्ट को पहले लिखते हैं, रिपोर्टेड पार्ट को बाद में लिखते हैं, ठीक है। यदि आप रिपोर्टेड पार्ट को पहले लिखेंगे जैसा कि यहाँ पर हुआ है तो हम सैड मोहन बोलेंगे, मतलब हम सब्जेक्ट यदि नाउन है तो उसको हम बाद में लिखेंगे, मोहन सैड नहीं बोलेंगे, सैड मोहन बोलेंगे यदि इसको हम उलट दें। लेकिन यदि प्रोनाउन आया है तो उसको हम she said बोल देंगे सीधा, पहले प्रोनाउन और फिर सैड। लेकिन यदि नाउन आया है तो उस नाउन को हम बाद में बोलते हैं यदि हमने रिपोर्टेड स्पीच को पहले लिखा है, ठीक है। तो ये भी एक आपसे पूछा जा सकता है, यहाँ पर रिपोर्टेड स्पीच को पहले लिखा है इसलिए हम मोहन सैड नहीं बोलेंगे, हम बोलेंगे सैड मोहन। और यहाँ पर प्लीज हेल्प मी, इसमें चूंकि प्रोनाउन है तो इसमें तो हम सिंपल बोल सकते हैं she said.
तो इस वीडियो क्लास में मैंने इन्वर्जन को आपको पूरी तरीके से एक्सप्लेन किया है और ये देखते हैं थोड़ा सा ये क्या है। ये शॉर्ट रिस्पॉन्सेज होते हैं, ठीक है, शॉर्ट रिस्पॉन्सेज होते हैं ये, और बहुत सिंपल है इसको समझना। देखिए, यदि आप, आप अपने किसी फ्रेंड के साथ बोलते हैं तो आपका फ्रेंड बोलता है कि मैंने ये गलती की, मैंने एग्ज़ाम में ये गलती की, तो उधर से आपका फ्रेंड बोलेगा कि मैंने भी की, ठीक है। तो मैंने भी की जब उसने बोला तो इसको हम बोलते हैं शॉर्ट रिस्पॉन्सेज। ये कॉन्वर्सेशनल इंग्लिश में यूज होता है इसका। मैं वहाँ पर नहीं गया और आपका फ्रेंड बोलता है मैं भी नहीं गया, ठीक है, तो मैं भी नहीं गया जो होगा वो शॉर्ट रिस्पॉन्स होगा। तो इसमें हम इन्वर्जन का यूज करते हैं, ठीक है। ही स्किप्ड हिज क्लास, उसने अपनी क्लास छोड़ दी और मैंने भी छोड़ दी, तो मैं बोलूंगा यहां पर he skipped his class so did I. तो यहां पर मैं सो डिड आई के स्थान पर सो आई डिड नहीं बोलूंगा, सो डिड आई यहां पर सही है, ठीक है, इसलिए ये ग्रीन कलर में लिखा है। He did not miss his class, उसने अपनी क्लास मिस नहीं की और मैंने भी नहीं की, नॉर डिड आई. यहाँ पर नॉर की जगह आप नीदर भी लगा सकते हैं, लेकिन अफर्मेटिव सेंटेंसेस में हम सो लगाते हैं, निगेटिव सेंटेंसेस में हम नीदर या नॉर लगाते हैं, और यहाँ पर जो हेल्पिंग वर्ब लगेगी वो इस टेंस के अकॉर्डिंग लगेगी, क्योंकि ये टेंस जो है पास्ट टेंस में है तो इसलिए इसमें हमने डिड लगाया, लेकिन ये टेंस यदि प्रेजेंट में होगा तो यहाँ पर हम डज लगाएंगे, ये टेंस यदि परफेक्ट में होगा तो यहाँ पर हम हैज़ या हैव लगाएंगे, और इस सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग यहाँ पर वर्ब हम लगाएंगे, ठीक है। तो इसको समझना बहुत आसान है, बहुत ही सिंपल ये कॉन्सेप्ट है। He skipped his class so did I, he did not miss his class nor did I. कुछ इनकरेक्ट सेंटेंसेस देख लीजिए। He skipped his class so I did, so I did नहीं होगा, तो इसलिए ये हैं आपके करेक्ट सेंटेंसेस और ये हैं आपके इनकरेक्ट सेंटेंसेस। तो इस वीडियो क्लास में आ, मैंने इन्वर्जन का कॉन्सेप्ट आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश की है। यदि आपको सारी चीज़ें अच्छी तरह से समझ में आई हैं तो ये बहुत ही अच्छा है। यदि कोई भी पार्ट आपको समझ में नहीं आया है तो इन ईमेल आईडी पर और इन कॉल एंड व्हाट्सएप नंबर पर आप मुझे अपना फीडबैक दे सकते हैं। तो इस वीडियो क्लास में इतना ही। अब मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो क्लास में। Thank you.